नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपको मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो लेकर के आऊंगा, तो आज हमारी क्लास रहेगी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। जो हमारा पाठ चल रहा था स्वावलम्बनम, ध्यान रखिए स्वावलंबी बनिए, अपना कार्य स्वयं करिए, इस बात को लेकर के आपको जीवन में हमेशा याद रखना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को देता है 100% फ्री एजुकेशन। 100% फ्री एजुकेशन का मतलब ही होता है निःशुल्क शिक्षा। हमारे इस प्लेटफॉर्म पर Magnet Brains दो प्लेटफॉर्म देता है, एक हिंदी मीडियम और English medium. Hindi medium platform पर सिक्स क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाएं आपको दी जाती हैं निःशुल्क। ध्यान रखिएगा, चैप्टर वाइज पूरी की पूरी सारी की सारी जितनी भी हमारी क्लास है सब निःशुल्क दी जाती हैं। और Magnet Brains इंग्लिश मीडियम जो हमारा प्लेटफॉर्म है उस पर दी जाती है केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षा और पूरे कोर्स के साथ। तो आप लोग जल्दी से जल्दी अपने सारे जितने भी रिश्तेदार हैं, जितने भी मित्र हैं, छोटे बड़े भाई बहन हैं, उन सब तक आपको क्या करना है, शेयर करना है और उनको जोड़ना है। यदि क्यों इसके लिए, क्योंकि केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की सीबीएसई बोर्ड की जो भी कक्षा है आपको मिलेंगी Magnet Brains इंग्लिश मीडियम पर, और हिंदी वाले हमारे हिंदी के साथ पढ़ ही रहे हैं तो आप लोग पढ़ते रहिएगा। और उसके साथ मैं बता दूं, Magnet Brains के द्वारा क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं के ई नोट्स और ई बुक्स आपको नोट्स के माध्यम से यहाँ से प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो बहुत अच्छे अच्छे नोट्स हैं, तो उनकी भी आपको जानकारी ले लेना है। वो जानकारी मिलेगी कहां से, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जब आप नीचे जाएंगे तो आपको ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी वहां से प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखेंगे, कहीं पर भी कोई भी यदि आपको समस्या है तो मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। हमारी क्लास है कक्षा सातवीं संस्कृत स्वावलम्बनम तृतीय पाठ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है, पहले क्वेश्चन पर ही आप लोग चलेंगे। इसमें दिया है, लिखा है श्रीकंठस्य पिता समृद्धा आसीत, अत्र क्रियापदम लिखत। श्रीकंठ के पिता समृद्ध थे। श्रीकंठ के पिता कैसे थे? समृद्ध थे, मतलब उनके पास पैसा बहुत था, ठीक है ना। तो समृद्ध थे का मतलब है उनके पास बहुत पैसा था और हर सारी की सारी चीजें उनके पास क्या थी, सुख सुविधाएं थी। तो इसमें क्रियापद क्या है? क्रिया का मतलब होता है जो हम काम करते हैं वही क्रिया कहलाती है। तो आसीत, यहाँ पर अस धातु के रूप में एक क्रिया लगी हुई है। आपके द्वारा यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही किया जा रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, ठीक है। जल्दी से जल्दी तीसरे नंबर का ऑप्शन आपका यहाँ सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पर हम लोग चलेंगे। प्रश्न क्रमांक दूसरा रहेगा जिसमें लिखा हुआ है आसन। क्या लिखा हुआ है? आसन। इत्यस्य एक वचनांत रूपम लिखत। इत्यस्य एक वचनांत रूपम लिखत।
आसन, आसन शब्द दिया हुआ है और इत्य, इत्यस्य, ठीक है ना, इस एक वचन के रूप में इसको लिखना है। एक वचन के रूप में लिखोगे तो यहाँ लिखा है आस्ताम, आसीत, अस्ति, असी। आप किस, कौन से एक वचन के रूप में लिखोगे आसन शब्द को, तो यहां पर देख लीजिए आपका आसीत हो जाएगा, ठीक है ना, आसीत, आस्ताम, आसन, ऐसे आपका रूप बनेगा, आसीत, आस्ताम, आसन। ये आपका बहुवचन का रूप है, ये द्विवचनांत रूप है और ये आपका एक वचन का रूप है। वो कह रहा है एक वचन के रूप में इसको लिखना है, तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर इसके बाद हम लोग दूसरे के बाद तीसरे नंबर के प्रश्न पर चलेंगे और तीसरे नंबर का प्रश्न हमारा क्या कहता है, दृष्ट्वा इत्यत्र कः प्रत्ययः। दृष्ट्वा इत्यत्र कः प्रत्यय। दृष्ट्वा मतलब होता है देखकर, दृष्ट्वा का मतलब होता है देखकर, इत्यत्र माने यहाँ पर, यहाँ, अत्र माने यहाँ, इति कः प्रत्यय, यहाँ पर इसमें कौन सा प्रत्यय है। प्रत्यय का मतलब होता है पीछे जुड़ने वाला। तो यहाँ पर देखें त्वा आएगा, वा आएगा, कित्वा आएगा, आ आएगा, कौन सा प्रत्यय आएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका कित्वा प्रत्यय। क्या हो जाएगा, कित्वा प्रत्यय हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक तीन के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक चार पर। प्रश्न क्रमांक चार हमारा ध्यान से देखिएगा, इसमें लिखा हुआ है एतत् इत्यस्य, एतत् इत्यस्य बहुवचनांत रूपम लिखत। एतत् शब्द का बहुवचन रूप लिखना है, ठीक है ना। तो एते, एतानि, एतेषाम और एताः क्या हो जाएगा, तो यहां पर देखिए एतत् के रूप चलते हैं तो एतानि आपका बहुवचन रूप हो जाएगा, ठीक। एसः, एते और एतानि, यहां पर आपका ये रूप चल जाएगा। फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक चार से पांच नंबर पर, ठीक। मैं थोड़ा सा जल्दबाजी कर रहा हूं क्योंकि यहां पर केवल टिक लगाना है और आपको टिक बढ़िया से जल्दी जल्दी लगाते जाना है। कृष्ण मूर्तेः कति कर्मकराः सन्ति, ठीक, कृष्ण मूर्तेः कति कर्मकराः सन्ति, ठीक। तो कृष्ण मूर्ति के जो हाथ, वो कृष्ण मूर्ति था जो एक किसान का बेटा था, तो कृष्ण मूर्ति के ए, कितने काम करने वाले सेवक थे। कति माने कितने और कर्म कराह का मतलब होता है काम करने वाले, अस्ति मतलब वो, संति मतलब है, ठीक। तो कितने काम करने वाले थे, तो अष्टौ, अष्टौ कृष्ण मूर्ति के दो पा, दो पैर थे, दो हाथ थे, दो आंखें थी, दो कान थे, थे ना। तो वही आपका आंसर इसमें सही हो जाएगा, ग नंबर का आंसर आपका यहाँ सही हो जाएगा। फिर इसके बाद आगे दिया हुआ है हमारा पांचवें नंबर के बाद छठवें नंबर का, छठवें नंबर का प्रश्न जो दिया हुआ है इसमें क्या दिया है, कर्म कराह इत्यत्र इत्यस्य पर्याय पदम किम, कर्म कराह इत्यस्य पर्याय पदम किम, समझ में आया। तो काम करने वाला, इस पद का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? पर्यायवाची का मतलब समझते हैं एक जैसे पद का देने, अर्थ देने वाला। राजा, पितरौ, बालकाः, सेवकाः। ठीक, काम करने वाला अर्थात सेवक। क्या हो जाएगा? सेवक। सेवक में आप देखें तो आपका चौथे नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। बिल्कुल रेडी हैं, कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? तो चलिए आगे बढ़ेंगे। प्रश्न क्रमांक हमारा जो रहेगा छह के बाद सात नंबर। सात नंबर का प्रश्न हमारा क्या कहता है? लिखा हुआ है श्रीकंठस्य पिता समृद्धा आसीत। श्रीकंठ के पिता समृद्ध थे। इसमें समृद्धा शब्द जो दिया हुआ है वहां पर आपको क्वेश्चन वाला पद लगाना है, शब्द बनाना है। श्रीकंठस्य पिता कीदृशः आसीत, किस प्रकार के उसके पिता थे? तो किस प्रकार के थे? समृद्ध थे। तो यहां पर कीदृशः आपका पद आ जाएगा। ठीक, आगे बढ़ेंगे, इसके साथ प्रश्न क्रमांक आठ पर चलेंगे। प्रश्न क्रमांक आठ हमारा क्या कहता है, ध्यान से देखना। भवने चत्वारिंशत स्तंभा आसन। भवने मतलब महल, भवन का मतलब होता है महल, अर्थात बड़ा भारी बंगला। ठीक, तो भवन में चत्वारिंशत, चत्वारिंशत का मतलब जानते हैं चालीस, स्तंभा, स्तंभा का मतलब जानते हैं खंभे, आसन थे। ठीक है ना, तो यहां चत्वारिंशत की जगह आप क्या लिख देंगे, कति। ठीक, भवने कति स्तंभा आसन, भवन में कितने खंभे थे, तो कति आपका वहां पर लग जाएगा आंसर के रूप में। ठीक है बेटा, आगे बढ़ो, थोड़ा सा जल्दबाजी करें आप लोग, जल्दी से जल्दी। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपकी परीक्षा में आपको बहुत अच्छे नंबर देकर के जाएंगे वो, इसीलिए मैं कहता हूं अपने दोस्तों तक वीडियो को जल्दी से शेयर करिएगा, लाइक करते जाइएगा। और प्रश्न क्रमांक नौ पर चलें। श्रीकंठस्य मित्रम कृष्णमूर्ति आसीत। श्रीकंठ के, श्रीकंठ का मित्र कृष्णमूर्ति था। ठीक है ना, श्रीकंठस्य मित्रम कह आसीत, तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा, कह लग जाएगा। क्यों? क्योंकि वो कह रहा है श्रीकंठ के का, श्रीकंठ का मित्र कौन था, तो श्रीकंठ का मित्र या दोस्त कृष्णमूर्ति था। आगे बढ़ूं, इसके बाद मैं चलूंगा प्रश्न क्रमांक नौ से दस पर। आप भी देखो जल्दी जल्दी करते चलें। लिखा हुआ है सर्वदा कुत्र सुखम, सर्वदा कुत्र सुखम हो गया। तो हमेशा कहां पर सुख मिलता है, सुखी जो हमेशा सुख रहता है कहां पर मिलता है, स्वावलंबने, स्वावलंबी बनने पर हमेशा सुख बनता है। ठीक है ना, सुख मिलता है। क्यों? क्योंकि व्यक्ति जब अपना कार्य स्वयं करता है तो उसको हमेशा सुख ही सुख मिलता है। ख नंबर का ऑप्शन आपका यहां सही हो जाएगा। ख नंबर का ऑप्शन आपका सही होगा। दसवें प्रश्न के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, दस नंबर के बाद ग्यारह नंबर के प्रश्न पर।
ग्यारह नंबर के प्रश्न पर चलें और यहाँ पर दिया हुआ है आपका आसीत। क्या दिया है? आसीत इत्यस्य बहुवचनांत रूपम लिखम, लिखत। आसीत इत्यस्य बहुवचनांत रूपम लिखत। तो आसीत शब्द का बहुवचन आपको रूप लिखना है। संति, भवंती, आसन, संतु। तो मैंने आपको इसके पहले भी एक क्वेश्चन दिया था कि वो आसन का एक वचन पूछा था, तो आसन बहुवचन है और आसीत आपका जो आ गया है एक वचन है। आसीत आस्ताम आसन आ गया है ना, तो ये आपका एक वचन है। इसके पहले एक क्वेश्चन आया था तो ये पूछा था कि इसका एक वचन क्या है, तो ये आंसर था, तो उसका उल्टा हो गया, हो गया कि नहीं। अब आगे बढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक 11 के बाद हम लोग 12 नंबर पर। 12 नंबर का प्रश्न हमारा क्या कहता है, ध्यान से देखना। कस्य मनसी महती प्रसन्नता जाता, किसके मन में अत्यधिक प्रसन्नता हुई, किसके मन में अत्यधिक प्रसन्नता हुई? तो श्रीकंठ ने जब श्री कृष्ण वो कृष्ण मूर्ति की बातों को सुना तो उसके मन में बहुत अधिक प्रसन्नता हुई। ठीक, तो देखिए माता पितुः कृष्णमूर्ति श्रीकंठस्य, तो किसको प्रसन्नता हुई थी, किसके मन में प्रसन्नता? श्रीकंठ को। श्रीकंठ के मन में बहुत प्रसन्नता हुई थी जब उसने कहा कि अपना कार्य स्वयं करना चाहिए। ठीक है ना, आपसे ये बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं? अगर नहीं बन रहे हैं, कोई प्रश्न आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट में जरूर दे देना है। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और सिक्स क्लास से जो आपके छोटे हैं और उनको भी आपको क्या कर देना है, बता देना है कि सिक्स क्लास की, सेवेंथ क्लास की और नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ सारी कक्षाएं यहाँ पर चलती हैं। छोटा अगर आपकी क्लास में कोई छोटा भाई भी है तो केजी से लेकर के आपको केजी वन, केजी टू ऐसे एक दो तीन चार पाँच इनकी भी कक्षाएं आपकी इंग्लिश मीडियम की चलती हैं हमारी। ठीक है ना, तो आप सबको बता देना। आगे चलेंगे हम लोग बारह नंबर के क्वेश्चन के बाद हम लोग चलेंगे तेरह नंबर के क्वेश्चन पर। इसमें क्या दिया हुआ है, लिखा हुआ है भवितुम इत्यत्र कः प्रत्ययः, भवितुम इत्यत्र कः प्रत्ययः। ठीक, भवितुम इसमें कौन सा प्रत्यय है, तो इसमें देखो तुम लगा है तो निश्चित रूप से आपका तुमन प्रत्यय हो जाएगा। ठीक है, ये प्रत्यय वगैरह आपको मैं सिखाऊंगा जरूर, अभी तो आप इसमें टिक कर लीजिए भवितुम। ठीक है, जब आपको मैं ग्रामर पढ़ाऊंगा ना संस्कृत की तो ये सारी चीजें बताऊंगा। ठीक, तो भवितुम में आपका प्रत्यय कौन हो जाएगा, तुमुन प्रत्यय हो जाएगा। आगे चलूं, इसके बाद प्रश्न क्रमांक तेरह के बाद चलेंगे चौदह नंबर पर। चौदह नंबर का प्रश्न हमारा क्या कहता है, ध्यान से आपको देखना है। ममापि, ममापि अस्य विच्छेदः का। अब यहां पर संधि विच्छेद पूछ रहा है वो, तो संधि विच्छेद देखिए यहां लिखा हुआ है ममापि, तो मम प्लस एपी, मम प्लस अपि, मम प्लस पी और मम प्लस मापी, ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं। चार ऑप्शन में से कौन सा सही है आप लोग मुझे जरा ऑप्शन में दीजिएगा, फिर मैं आपको यहां बताता हूं, तो आप देख लो कैसे बनता है।
मम प्लस अपि, क्या हो जाएगा? मम प्लस अपि, ये आपका दिया हुआ है। इसमें से आपको आ ले लेना है और इसमें से भी आपको आ ले लेना है। दोनों को आप बनाओगे तो ये बड़ा आ बन जाएगा। जब इसमें से आपने आ को निकाल लिया तो एक माँ आपका जो कैसा हो गया, आधा हो गया, और यहाँ से आपका आ निकल गया है तो आपके पास केवल पी बचेगा। अब इसको आप इसमें जोड़ोगे तो ये क्या बनेगा, ममा, और पी को इसमें जोड़ देना तो ये बन जाएगा ममापी, बन जाएगा ना बेटा। चलिए, तो ये ममापी बन गया है। तो मतलब आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, जिसमें ये लिखा होगा वही आपका ऑप्शन सही होगा। जल्दी से आप लोग टिक करके दीजिए। ये दूसरे नंबर का ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट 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 होगा। ठीक है, ये संधियां हैं, संधि जोड़ना और संधि का विच्छेद करना दोनों आपको आना चाहिए, क्योंकि हर आपके एक्सरसाइज में संधियां मिल रही हैं। ठीक है, हर एक्सरसाइज में, प्रत्येक चैप्टर की एक्सरसाइज में आपको संधियां मिल रही हैं, तो वो तो आपको करनी है। अन्वय मिल रहे हैं वो आपको करने हैं, प्रश्न मिल रहे हैं वो करने हैं, फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं, सही जोड़ियां और आपको खाली स्थान वगैरह, ये सारी चीजें करनी है। बस यही आपकी जितनी आपकी एक्सरसाइज में, उसके अलावा आपको कुछ नहीं करना, वही आपका आता है परीक्षाओं में। प्रश्न क्रमांक पंद्रह नंबर का देखेंगे। पंद्रह नंबर पर लिखा हुआ है कृष्णमूर्ति पिता का आसीत। कृष्णमूर्ति के पिता कौन थे? कृष्णमूर्ति के पिता कौन थे बताइए जल्दी से। कृष्णमूर्ति के पिता कौन थे और श्रीकंठ के पिता कौन थे, दोनों का आपको बताना है। देखिए, चपरासी नौकर थे क्या? नहीं थे। भृत्या मतलब होता है सेवक या नौकर। नौकर थे क्या? नहीं। राजा थे? नहीं थे। समृद्धा, तो समृद्ध माना होता है सब कुछ, पैसा, धनवान होना, सारी सुख सुविधाएं होना, वो समृद्ध कहलाता है। तो ये तो श्रीकंठ के पिता थे, तो फिर कौन होंगे? कृष्णमूर्ति के पिता थे किसान। क्या थे? किसान। तो कृष्ण कहा, क्या थे? कृष्ण कहा। समझ में आ गया। आगे बढ़े, प्रश्न क्रमांक पंद्रह के बाद हम लोग चलेंगे सोलह नंबर पर। सोलह नंबर का हमारा प्रश्न क्या कहता है, ध्यान से आपको देखना है। अनुभवशी, क्या लिखा हुआ है? अनुभवशी इति क्रियापदे कः मूल धातु। अनुभवसी इति क्रियापदे कः मूल धातु। अनुभवसी में क्रियापद क्या है, जो क्रियापद की मूल धातु क्या है? तो इसमें भू धातु है, अनु उपसर्ग है, ठीक, और सिप प्रत्यय। भू धातु रहेगी तो मूल धातु क्या है इसमें? भू। ध्यान रखेंगे। प्रश्न क्रमांक 16 के बाद हम लोग बढ़ेंगे 17 नंबर पर। 17 नंबर का हमारा प्रश्न है दुखम। दुखम इत्यस्य पदे विलोम पदम किम।
दुखम इत्यस्य पदे विलोम पदम किम? तो दुख शब्द का जो आप विलोम पद करेंगे तो निश्चित है कि सुख के बाद दुख आता है, दुख के बाद सुख आता है। बताइए आता है कि नहीं? तो इसका विलोम पद मतलब बिल्कुल उल्टा। तो सुख का जोड़ा क्या है? दुख। और दिन का जोड़ा क्या है? रात। सुबह का जोड़ा क्या है? शाम। तो यहां पर भी आप क्या करेंगे? दुख का दुखम का हो जाएगा सुखम, सुखम हो जाएगा। ठीक है बेटा, सुखम। प्रश्न क्रमांक सत्रह पर हम लोग आगे बढ़ेंगे। अठारह नंबर, अठारह नंबर नहीं है हमारा। अब आ गया अगला क्वेश्चन जिसमें लिखा हुआ है हमारा एक पदेन उत्तरत, एक पद के द्वारा उत्तर दो। एक पद के द्वारा मतलब आपको वन वर्ड में देना है। कैसे देना है? वन वर्ड में आपको आंसर देना है और इससे अधिक आपको नहीं लिखना है। चलिए प्रश्न पहला दिया हुआ है, कस्य पिता समृद्धा आसीत, किसके पिता समृद्ध थे? किसके पिता समृद्ध थे? धनवान थे, पैसे पैसा था, सब कुछ था उनके पास। किसके पिता थे वो? ठीक, तो आप यहां पर लिख देंगे नीलकंठ, वो श्रीकंठस। क्या लिखेंगे? श्रीकंठस, श्रीकंठ के पिता श्रीकंठस। ठीक है, श्रीकंठ के पिता कैसे थे? समृद्ध थे। आगे बढ़ो, दूसरे नंबर का प्रश्न क्या है? श्रीकंठस्य श्रीकंठस्य भवने कति स्तंभा आसन। ठीक, श्रीकंठस्य भवने कति स्तंभा आसन, श्रीकंठ के घर में कितने खंभे थे? कितने खंभे थे? तो चालीस, चत्वारिंशत, चत्वारिंशत। समझ में आ गया? चत्वारिंशत आपके कितने? चत्वारिंशत का मतलब होता है चालीस। ठीक है, चालीस खंभे थे उसके भवन में, घर में। कृष्णमूर्ते कृष्णमूर्ते गृहम कह अगच्छत, कृष्णमूर्ते गृहम कह अगच्छत, कृष्णमूर्ति के घर कौन आया? कृष्णमूर्ति के घर पर कौन आया? तो श्रीकंठ, श्रीकंठ। कौन आया? श्रीकंठ। उसका दोस्त था ना श्रीकंठ, वही आया। आगे बढ़ेंगे, कस्य गृहे कोपि भृत्य नास्ति, कस्य गृहे कोपि भृत्य नास्ति, किसके घर में कोई भी सेवक नहीं था, कोई भी काम करने वाला नहीं था। तो कृष्णमूर्ति के घर में कोई भी सेवक नहीं था, कोई भी नौकर नहीं था, कोई भी काम करने वाला नहीं था। वो तो कहता था कि हमारे यहाँ पर हमारे दो पैर, दो हाथ, दो आंख और दो कान ही हमारे क्या हैं, सेवक हैं।
इसके बाद पूर्ण वाक्येन उत्तरत, पूर्ण वाक्य के द्वारा यहाँ पर आपको उत्तर देना है। पूर्ण वाक्य के द्वारा आंसर दोगे तो पूर्ण वाक्य में क्या लिखोगे, ध्यान से देखना। पूर्ण वाक्य में आपको पूरा का पूरा आपको आंसर लिखना है, वही पूर्ण वाक्य कहलाता है। अभी हम लोग वन वर्ड में आंसर दे रहे थे, अब आपको पूरा का पूरा आंसर लिखना है। परीक्षा में आपको ये लिखा मिलेगा, जहां ये लिखे लिखा मिले पूर्ण वाक्य तभी आपको पूरा लिखना है, नहीं तो एक पद ही आपको लिख देना है। चलिए, यहाँ लिखा हुआ है श्रीकंठस्य मित्रम कह आसीत। श्रीकंठ के मित्र, श्रीकंठ का मित्र कौन था? चलिए, तो श्रीकंठ का मित्र कौन था? कृष्णमूर्ति। अब यहां पर जो लिखा हुआ है ना कह, कह लिखा है ना, तो उस कह की जगह आपको एक वर्ण यहां पर ये बस जोड़ देना है, जोड़ देना है ना, पूरा हो गया आपका। देखो जो कहते हो यहां से ये क्वेश्चन से उठा लिया, ये क्वेश्चन से उठाया, ये भी आपने क्वेश्चन से उठाया। बताओ तो आपको ज्यादा याद करना है क्या? नहीं करना है, बस आपको ये देखना है कि यहाँ जैसे ये कहा लिखा हुआ है, यहाँ के लिखा हुआ है, यहाँ कस्मिन, इन पदों को याद रखना होता है। इन्हीं के स्थान पर एक पद जोड़ दिया जाता है, बस एक पद। तो यहाँ पर ये आपने जोड़ दिया है कृष्णमूर्ति। श्रीकंठ के का मित्र कौन था? कृष्णमूर्ति था। इसके बाद दिया हुआ है कि श्रीकंठस्य आतिथ्यम अकुर्वन, किसके द्वारा, ठीक है ना, कौन श्रीकंठ का स्वागत करता है? कौन स्वागत करता है श्रीकंठ का, बताइए। श्रीकंठ का स्वागत करता है कृष्णमूर्ति और उसके माता पिता, कृष्णमूर्ति और उसके माता पिता। तो यहां देखो, कृष्णमूर्ति ही तस्य माता चा पिता श्रीकंठस्य आतिथ्यम अकुर्वन। बाकी ये जो लास्ट में लिखा हुआ है ये तो यहां से लिया हुआ है, देखो श्रीकंठस्य आतिथ्यम, श्रीकंठस्य आतिथ्यम अकुर्वन। तो बिल्कुल ज्यों का त्यों पूरा क्वेश्चन लिख दिया जाता है, बस के के स्थान पर क्या जोड़ दिया, श्री कृष्ण तस्य माता पिता चा, श्री कृष्ण और उसके माता पिता, ठीक है ना। श्री कृष्ण के माता पिता ने भी उसका स्वागत किया था और उसने खुद स्वागत किया था। इसके बाद तीसरा नंबर का प्रश्न है, कस्मिन सदा सुखम भवति, कस्मिन सदा सुखम भवति। कस्मिन कहां पर, सदा माने हमेशा, सुखम माने सुख, भवति माने होता है, ठीक। कहां पर सबसे ज्यादा सुख होता है, बताइए जल्दी से। स्वावलंबने, स्वावलंबी होने पर हमेशा सुख मिलता है, तो स्वावलंबने, देखो कस्मिन की जगह क्या हो गया है, स्वावलंबने। स्वावलंबने सदा सुखम भवति, स्वावलंबी बनने पर हमेशा सुख प्राप्त होता है। स्वावलंबी व्यक्ति हमेशा सुखी रहता है, इसीलिए व्यक्ति को हमेशा स्वावलंबी होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है स्वावलंबने सदा सुखम भवति, स्वावलंबी जो पुरुष होता है वो हमेशा सुखी रहता है। हो जाएगा। यहाँ पर कोई समस्या बताइए। चलिए आगे देखेंगे। इसके बाद हम लोग भावबोधनम, क्या आया हुआ है? भावबोधनम। भावबोधनम में देखेंगे पहला नंबर दिया हुआ है भावबोधन में का, रिक्त स्थान पूर्ति द्वारा। रिक्त स्थान की पूर्ति करना है आपको, रिक्त स्थान पूर्ति द्वारा मतलब इनको खाली स्थान की पूर्ति करना है। यहाँ लिखा हुआ है समुचित पदेन रिक्त स्थानानि पूरयत। ठीक, समुचित का मतलब होता है उचित प्रकार से, जो आपको अच्छा लगे उसकी रिक्त स्थान की पूर्ति करिए। एन कथनस्य भावः स्पष्टो भवेत्, इस कथन का भाव भी आपको स्पष्ट होना चाहिए। एते प्रतिक्षणम ममाधीनः, ए मतलब इन पर, इनसे हम क्या है, प्रतिक्षण एक पल भी मैं अधीन हूँ। एते प्रतिक्षणम मम संति, क्या है, साथ में रहते हैं। लिखो ये आ गया इसका उत्तर। जो भाव है इसका मतलब क्या है, एते प्रतिक्षणम ममाधीनः, एते सेवकाः प्रतिक्षणम मम वशे संति। यह जो हमारे क्या है, हाथ पांव आंख कान है, हाथ पैर आंख और कर्ण कान है, यह सेवक प्रतिक्षण मेरे बस में रहते हैं। जब चाहे हम इनसे काम करवाएं, जब चाहे हम इनको सोने के लिए बोल दें तभी, ठीक है ना, ये हमेशा हमारे क्या है, बस में रहते हैं। आगे देखें दूसरे नंबर का, खा नंबर का विकल्प चयन। इसमें से आपको विकल्प का चयन करना है, विकल्प चयन है, चयनेन। ठीक, लिखा हुआ है अधो लिखितेषु समुचित विकल्प विकल्प चयनेन भावार्थ लिखत। नीचे लिखे हुए समुचित विकल्प के द्वारा भावार्थ को लिखो। ममापि अष्टौ कर्मकराः सन्ति, मेरे भी आठ सेवक हैं, मेरे भी आठ सेवक हैं। अब यहाँ भावार्थ दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, भाव। अच्छा, आप अपनी बुक को अपने पास रखे हैं ना, उसमें आपको ये सारी चीजें मिलती जाएंगी, आपको बस फिल करते जाना है। ठीक है, यहां पर लिखा हुआ है मम गृहे अष्ट कर्मकराः सन्ति, कृष्णमूर्ति गृहे अष्ट सेवकाः सन्ति, श्रीकंठस्य गृहे अष्ट सेवकाः सन्ति, कृष्णमूर्तेः अष्ट सेवकाः सन्ति, ते च द्वौ पादौ द्वौ हस्तौ द्वे नेत्रे द्वे श्रोत्रे च। ठीक, तो यही लास्ट वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, क्योंकि जो उसके आठ काम करने वाले थे वो कौन कौन थे, दो हाथ थे, दो पैर थे, दो कान थे और दो आंख थे। तो आपका कौन सा हो जाएगा, घा नंबर का ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। आगे बढ़ो, चलिए इसके बाद प्रश्न क्रमांक इसी का हमारा दिया हुआ है का तीसरे नंबर का, शुद्ध अशुद्ध माध्यमेन। यहाँ पर आपको शुद्ध और अशुद्ध क्या करना है, लिखना है। शुद्ध और अशुद्ध का मतलब जो सही होगा उसके सामने सही का टिक करना है, और जो थोड़ा सा भी गलत होगा तो उसको आपको हमेशा गलत कहना, चाहे थोड़ा हो चाहे ज्यादा, बस आपको वो गलत मतलब गलत, अशुद्ध है। ठीक है, तो यहां पर देख रहे होंगे लिखा हुआ है अधोलिखित वाक्येषु शुद्ध कथनानाम सही चिन्हन और अशुद्ध कथनानाम गलत चिन्हन अंकयत, अर्थात आपको यहाँ पर सही और गलत का टिक करना है, तो बन जाएगा आपसे। चलिए अब इसमें देखिए लिखा हुआ है, पहला नंबर दिया हुआ है कि सह श्रीकंठस्य आतिथ्यम अकुर्वत। सह, सह का मतलब होता है वह, श्रीकंठस्य आतिथ्यम सत्कारम अकरोत। ठीक है, सह श्रीकंठस्य अतिथि सत्कारम अकरोत, वह श्रीकंठ अतिथि सत्कार करता है। तस्य अतिथि श्रीकंठा आसीत, सह श्रीकंठा आतिथ्यम अकुर्वत। समझ में आ गया ना? स तस्य अतिथि श्रीकंठा आसीत, बताइए वह श्रीकंठ आतिथ्यम अकुर्वत, वह श्रीकंठ का क्या करता है? स्वागत करता है। तो वह श्रीकंठस्य अतिथि सत्कारम अकरोत, तस्य अतिथि श्रीकंठा आसीत। तो क्या हो जाएगा आपका? पहला सही हो जाएगा, दूसरा गलत हो जाएगा। समझ में आ गया? आगे बढ़ेंगे हम लोग। प्रश्न निर्माणम कुरुत, यहां पर आपको प्रश्न निर्माण करना है, क्वेश्चन बनाना है। तो देखिए यहां पर कैसे करेंगे। प्रश्न क्रमांक एक, अधोलिखितेषु वाक्येषु, अधोलिखितेषु वाक्येषु स्थूल पदान्य आधृत प्रश्न निर्माणम कुरुत। अधोलिखित वाक्येषु, अधोलिखितेषु वाक्येषु स्थूल स्थूल पदानि आधृत प्रश्न निर्माणम कुरुत। और जो आपके स्थूल पद का मतलब होता है जो यहाँ पर हाईलाइट दिख रहे हैं, उन्हीं उन्हीं पदों के स्थान पर आपको प्रश्न निर्माण करना है। तो यहाँ लिखा हुआ है कृष्णमूर्ति ही श्रीकंठस्य पिता आसीत। कृष्णमूर्ति श्रीकंठ के मित्र थे, मित्रम आसीत। श्री कृष्णमूर्ति श्रीकंठ का क्या था? मित्र था। तो यहाँ पर कस्य मित्रम, कस्य मित्रम आसीत? कृष्णमूर्ति ही कस्य मित्रम आसीत। श्री कृष्णमूर्ति किसका मित्र था? बन जाएगा कृष्णमूर्ति कस्य मित्रम आसीत। कृष्णमूर्ति किसका मित्र था? तो कृष्णमूर्ति ही श्रीकंठस्य मित्रम आसीत। कृष्णमूर्ति श्रीकंठ का मित्र था, बनेगा। फिर इसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलें। विशाले भवने चत्वारिंशत् स्तंभा आसन। विशाले मतलब बड़े, विशाले मतलब बड़े, भवने मतलब भवन में, विशाल भवन में चत्वारिंशत मतलब चालीस, स्तंभा, स्तंभा खंभे, चालीस खंभे, आसन मतलब थे। ठीक, तो कति स्तंभ, यहां पर लिख जाएगा कति, कितने, जब संख्यावाची आए तो कति लगाना है, ध्यान रखना। संख्यावाची आए, जैसे ये डिजिट लिखी ना संख्या, तो संख्यावाची शब्द आए तो कति लगाना है, और स्थानवाची आए तो कुत्र लगाना है। विशाले भवने कति स्तंभा आसन हो जाएगा। तस्य वासगृहम, तस्य वासगृहम सुंदरम आसीत, उसका रहने का घर सुंदर था। किसका घर था सुंदर? दोनों का था, उसका छोटा था तो उसके लिए सुंदर था, जिसका बड़ा था उसका बड़ा सुंदर था। तस्य, ठीक है ना, तस्य माने उसका, वास गृहम माने रहने का घर, सुंदरम आसीत तो कीदृशम आदि आसीत, सुंदरम आसीत। तस्य वासगृहम कीदृशम आसीत, उसका वास घर कैसा था, किस प्रकार था? सुंदरम, सुंदर सुंदर था। उसका घर कैसा था? सुंदर सुंदर था। आगे बढ़े, चलिए प्रश्न दूसरा दिया हुआ है रेखांकित, रेखांकित पदानि आधृत प्रश्न निर्माणम कुरुत। रेखांकित पदानि, ठीक है ना। अब यहां पर प्रश्न निर्माण आपको यहां पर भी करना है। जैसे लिखा हुआ है भवने चत्वारिंशत् स्तंभा आसन, ठीक, कानी के कई कान, ठीक, तो भवने चत्वारिंशत् खाली स्थान आसन, तो आप यहां क्या कर देंगे, के आसन, भवने चत्वारिंशत् के आसन, भवने चत्वारिंशत् के आसन, भवने चत्वारिंशत् स्तंभासन। अब आप यहां अर्थ देखेंगे, भवन में चालीस क्या थे, भवन में चालीस खंभे थे। ऐसे आप लोग अर्थ निकालोगे। चलिए दूसरे नंबर दिया हुआ है त्वम भृत्याधीना असि, त्वम सेवकों के अधीन रहते हो, त्वम सेवकों के अधीन रहते हो, बिना उनके तुम कुछ नहीं कर सकते हो। कृष्णमूर्ति ने श्रीकंठ से कहा था कि अगर तुम्हारे सेवक घर में ना रहे, छुट्टी पर चले जाएं, फिर तुम क्या करोगे, तुम तो फिर कोई काम नहीं कर पाओगे। इसीलिए स्वावलंबी बनो, अपना कार्य आपको स्वयं आना चाहिए। तो यहां हो गया है त्वम माने तुम, भृत्याधीना असि, भृत्याधीना असि, ठीक, तो तुम सेवकों के अधीन हो। तो के बताइए, के कौ का और कहा, कहा त्वम कहा अशी, त्वम भृत्याधीना अशी, तुम कौन हो, तुम भृत्याधीन असी, तुम किसके अधीन हो, तुम सेवकों के अधीन हो। आगे बढ़े, खाली वो कह भृत्याधीना असि, त्वम भृत्याधीना असि। दूसरे नंबर के बाद तीसरे नंबर पर, तीसरा नंबर क्या है हमारा? मम मनसी प्रसन्नता जाता। मम माने मुझे या मेरे, मनसी माने मन में, ये मुझे या मेरे मन में प्रसन्नता, बहुत खुशी, जाता माने हुई, मेरे मन में बहुत प्रसन्नता हुई। ऐसा किसने कहा था? श्रीकंठ ने कहा था। तो मम मनसी प्रसन्नता जाता, कस केन कस्मिन के, ठीक, मम कस्मिन प्रसन्नता जाता, तो ऐसा हो जाएगा मम मनसी प्रसन्नता जाता, ठीक। या फिर मम की जगह आप कस्य मनसी प्रसन्नता जाता, कस्य मनसी प्रसन्नता जाता, तो कस्य की जगह जो आपने लगाया है ना, तो मम लग जाएगा। मम की जगह कस और कस की जगह मम हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं? आगे बढ़ूं, चलिए आगे देखिएगा। कथायाः क्रम संयोजनम, कथायाः क्रम संयोजनम। यहाँ पर पूरी कथा का आपको क्या करना है, इसको क्रम से बैठाना है। आपके बुक में ये सारे चैप्टरों में एक दो एक दो जरूर आते हैं, तो ये परीक्षा में भी आता है कि कथा के क्रम का संयोजन कैसे करना है, ठीक। घटना क्रमानुसारम अधोलिखितानि वाक्यानि पुनः लेखनीयम, ठीक। यहाँ पर लिखा घटनाक्रम के अनुसार आपको वाक्यों को सिस्टम से लिखना है दोबारा से। कैसे लिखेंगे देखिए, श्रीकंठा कृष्णमूर्ति गृहम अगच्छत, श्रीकंठ कृष्णमूर्ति के घर पर आया, यहीं से पाठ शुरू हुआ था क्या? श्रीकंठा कृष्णमूर्ति मित्रम आसीत, श्री श्रीकंठ कृष्णमूर्ति का मित्र था, तो ये तो शुरुआत में लिखा है। स्वावलंबने न कदापि कष्टम सदा सुखमेव भवति, स्वावलंबी होने पर कभी कष्ट नहीं होता है, हमेशा सुख होता है, ये बाद में कहा था। कृष्णमूर्ति श्रीकंठस्य आतिथ्यम अकरोत्, ये भी बीच का पार्ट है। फिर तस्य गृहे कोपि कर्मकरः नासीत्, उसके घर में कोई सेवक नहीं था। चलिए, तो पहला नंबर हो जाएगा श्रीकंठः कृष्णमूर्ति मित्रम आसीत, हो गया। दूसरा हो जाएगा श्रीकंठः कृष्णमूर्ति गृहम अगच्छत। फिर इसके बाद तस्य गृहे कोपि कर्मकरा ना संति, ये दूसरा हो जाएगा और ये आपका तीसरा हो जाएगा। फिर इसके बाद श्रीकंठा आतिथ्यम अकरोत्, श्रीकंठ ने श्रीकंठ का स्वागत हुआ। फिर स्वावलंबी कदापि कष्टम न सुखम भवति, ठीक, तो ये आपका लास्ट हो जाएगा।
ये देखो, श्रीकंठा कृष्णमूर्ति मित्रम आसीत्, श्रीकंठा कृष्णमूर्ति गृहम अगच्छत्, कृष्णमूर्ति श्रीकंठस्य आतिथ्यम अकरोत्, तस्य गृहे कोऽपि कर्मकराः न सन्ति न आसीत्, स्वावलंबने न कदापि कष्टं सदा सुखमेव भवति। ठीक है, बस यहाँ पर ध्यान रखना कि ये वाला जो मैंने ऊपर लगा दिया था ये आपका यहाँ चौथे नंबर पर आ जाएगा और ये वाला जो आपका चौथे नंबर पर था ये आपका दूसरे नंबर पर हो जाएगा। ठीक, क्योंकि एक बार ऊपर उसमें लिखा भी हुआ है कि कृष्णमूर्ति के पिता क्या थे, कृषका माने किसान थे, लेकिन यहाँ पर ये वाला जो वाक्य है ये आपका श्रीकंठ ने कहा था कि उसके यहाँ पर कोई, वो कौन थे, सेवक नहीं है। कथा की पूर्ति के लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, मंजूसा एक बॉक्स बना हुआ है, उसी बॉक्स की सहायता से आपको यहाँ पर ये उठा करके इसमें फिल करना है, इसमें आपको फिल करना है। ठीक है, चलिए इनको भी हम लोग फिल कर लेते हैं। कैसे फिल करेंगे ध्यान रखना, यहाँ पर लिखा हुआ है अधोलिखिते, अधोलिखिते संदर्भे रिक्त स्थानानि मंजूषायाः उचित पदैः पूरयत। नीचे लिखे संदर्भ में रिक्त स्थानों, रिक्त स्थान को मंजूषा के से उचित पदों को लेकर के पूरा करो। चलिए, तो उचित पद करना है तो यहाँ लिखा हुआ है खाली स्थान श्रीकंठा तेन सह खाली स्थान अगच्छत। कृष्णमूर्ति श्रीकंठ के साथ, ठीक है ना, कृष्णमूर्ति श्रीकंठस्य तेन सह गृहम अगच्छत, तत्र कृष्णमूर्ति तस्य खाली स्थान च स्वशक्त्या, ठीक है ना, श्रीकंठस्य खाली स्थान अकुर्वन। उसके माता पिता स्वशक्ति अपनी शक्ति के अनुसार श्रीकंठ का क्या किया, आतिथ्यम अकुर्वन मतलब स्वागत किया। खाली स्थान कोपी कृष्णमूर्ति कोपी भृत्या नासीत, या कोई सेवक नहीं था। एतद् दृष्ट्वा श्रीकंठा कथय, यह देख करके श्रीकंठ ने कहा कि मित्र अहम, बोले मैं क्या है, त्वम आतिथ्येन संतुष्टोस्मि, तुम्हारे स्वागत से क्या हूँ, प्रसन्न हूँ, संतुष्ट हूँ। केवलम एतत् एव, केवल एक ही दुखम माम दुखम भयत, ठीक है ना, केवल एक ही मुझे क्या है, दुख होता है। चलिए, एक ही दुख हुआ है कि तुम्हारे यहाँ पर कोई सेवक नहीं है। चलिए, अब यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, एकदा तस्य गृहम, एक दिन श्रीकंठ उसके घर पर गया, तत्र कृष्णमूर्ति माता पिता स्वशक्ति आतिथ्यम अकुर्वन्, तस्य गृहे कर्मकरः नासीत्, एतद् दृष्ट्वा एतद् दृष्ट्वा मित्रम अहम भवताम आतिथ्यं संतुष्टोस्मि केवलम एतदेव तथ्यम माम दुखयति। एक ही तथ्य के द्वारा मुझे क्या हुआ है? दुख हुआ है कि तुम्हारे यहाँ पर कोई सेवक या नौकर नहीं है। समझ में आ गया? चलिए, शब्दानाम वाक्येषु प्रयोगः, शब्दों के वाक्य प्रयोग बनाइए। अधोलिखितानां शब्दानाम अर्थानाम निर्देश्य वाक्येषु प्रयोगम करोतु। नीचे लिखे हुए शब्दों के अर्थ को निर्देश मान करके आपको वाक्य प्रयोग करना है। चलिए, जैसे अधुना का मतलब होता है इस समय, दंपत्ति का मतलब होता है पति पत्नी, और समृद्धा का मतलब होता है संपन्न, संपन्न होना। तो ये बने हुए देखो, अधुना का मतलब संप्रति, अधुना मतलब पाठम पठ, इस समय पाठ को पढ़ो, इस समय पाठ को पढ़ो, संप्रति पाठम पठ, संप्रति का मतलब इस समय, ठीक, हिंदी में इसको इस समय कहेंगे। दंपत्ति का मतलब पतिश्च, पतिश्च पत्नी च, ठीक, पतिश्च पत्नी च। वृक्षे काक दंपत्ति वसतः, वृक्ष पर कौवा और उसकी पत्नी निवास करते थे, रहते थे। काक दंपत्ति, काक दंपत्ति का मतलब जानते हैं, कौवा और उसकी पत्नी क्या करते थे, निवास करते थे। समृद्धा का मतलब होता है धनी, धनी। तस्य पिता समृद्धा अस्ति, उसके पिता क्या थे, समृद्ध थे, उसके पिता के पास पैसा था, उसके पिता समृद्ध थे। किसके पिता समृद्ध थे? श्रीकंठ के। तो इनके अर्थ निकाल करके आपको छोटे छोटे वाक्य प्रयोग बनाना है। इसके बाद लिखा हुआ है अधोलिखता नाम शब्दानाम, क्या लिखा है? अधोलिखता नाम शब्दानाम समक्षम प्रदत्तैः अर्थैः सह मेलनम कुरुत। नीचे लिखे हुए शब्दों के सामने उनके अर्थ दिए हुए हैं, ये शब्द हैं, उनके अर्थ दिए हुए हैं, उन अर्थों के साथ आपको इनको जोड़ी मिलाना है। कैसे मिलाएंगे जोड़ी, आप देख लीजिए। उनकी जोड़ी हम लोग कैसे मिलाएंगे, ध्यान से देखना। दंपत्ति का मतलब होता है पतिश्च पत्नी च, पतिश्च और पत्नी च। गृहम का मतलब क्या होता है? गृहम का मतलब क्या होता है? घर। तो देखिए कहाँ है घर आपका। गृहम का मतलब गेहम। श्रुत्वा का मतलब यहां तो है ही नहीं है, मतलब उस अभी और भी है स्लाइड, तो चलो अभी देख लेते हैं, जो जो नहीं मिल रहे हैं उनको आगे देखेंगे। ठीक, श्रुत्वा का मतलब यहां नहीं मिल रहा है। कर्म करा माने सेवक, ये यहां मिल गया है, ये मिल गया है और ये मिल गया है। श्रुत्वा वाला अभी नहीं मिला। सर्वदा मतलब सदा मिल गया है। अहर्निशम मतलब अहोरात्रम, ये मिल गया है और अभी दो यहाँ पर रह गए हैं। अब यहाँ पर गृहम का गेहम हो जाएगा और श्रुत्वा का निशम, इसको जोड़ दें क्या, और ये सर्वदा का सदा, ये आपने यहाँ पर इनको जोड़ दिया। ये देखें, दंपति का मतलब पति पत्नी, गे गृहम का मतलब गेहम, श्रुत्वा का मतलब निशम्य, कर्मकरा का मतलब सेवक, सदा सर्वदा का मतलब हमेशा सदा, अहर निशम का मतलब अहोरात्र। इसका मतलब होता है पति पत्नी, गृहम का मतलब घर, और श्रुत्वा का मतलब सुन करके, और कर्म करा का मतलब सेवक, काम करने वाला, सर्वदा का मतलब हमेशा, और अहर निशम का मतलब दिन रात। तो यहाँ पर जो अर्थ लिखे हुए हैं ये आपके संस्कृत के अर्थ संस्कृत में ही लिखे हुए हैं। ठीक है बेटा, चलिए अब यहाँ आपको पति, पतिश्च, पत्नी चा, गेहम माने भी घर होता है, निशम्ब माने सुन करके, सेवक माने नौकर, और सदा माने हमेशा, अहोरात्र का मतलब दिन और रात, दिन और रात। फिर लिखा हुआ है शब्दार्थ मेलना। अब यहाँ पर शब्दों के अर्थ का क्या करना है, मेल करना है, शब्दों के अर्थ को बनाना है, जोड़ना है। चलिए आगे देखेंगे, इसमें रेखांकित पदानाम उचित, रेखांकित पदानाम उचित अर्थम चित्वा लिखत। रेखांकित पदों को उचित अर्थ को चुन करके आपको क्या करना है, लिखना है। उचित अर्थ का मतलब क्या होता है, कैसे आप उचित अर्थ को मेल करोगे, जोड़ोगे। तो देखिए यहाँ जैसे लिखा हुआ है भवने, इसके नीचे अंडरलाइन लगा हुआ है। भवन का मतलब होता है मकान, बड़ा महल। भवने चत्वारिंशत स्तंभा आसन, ठीक है ना। मकान में चालीस क्या थे, खंबे थे, चालीस खंबे थे। भवने चत्वारिंशत स्तंभा आसन, समझ में आ गया। तो भवने में तडागे गृहे कूपे क्षेत्रे, भवने का मतलब यहाँ क्या हो जाएगा, गृहे। क्या हो जाएगा, गृहे। गृहे माने घर। दूसरा देखें, ममापि अष्टौ कर्मकराः सन्ति, ठीक है, ममापि अष्टौ कर्म, अष्टौ कर्मकराः सन्ति, सन्ति, ठीक, ममापि। अब मेरे भी आठ सेवक हैं, तो भृत्याः भ्रातराः मित्राणि जना, कर्मकराः का मतलब होता है भृत्याः, ठीक, काम करने वाले। फिर इसके बाद आगे बढ़ेंगे तीसरे नंबर पर। तीसरा नंबर दिया हुआ है अहम भवताम आतिथ्येन संतुष्टः अस्मि, ठीक, अहम माने मैं, भवताम माने आपके, और आतिथ्येन मतलब स्वागत से, संतुष्टः अस्मि, संतुष्ट है, संतुष्ट हूँ, प्रसन्न हूँ। तो संतुष्टा का मतलब क्रुद्धा, कुपिता, प्रसन्नः, संतप्तः, ठीक, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा प्रसन्नः, खुश हूँ। संतुष्टा का मतलब प्रसन्नः। आगे बढ़े, अतिरिक्त प्रश्न यहाँ पर दिए हुए हैं जो आपके पाठ्यक्रम में नीचे जुड़े हुए हैं, ठीक, वहीं पर पाठ के नीचे अतिरिक्त प्रश्न भी दिए हैं, उनको आप देख लीजिए। ठीक, एक पदेन उत्तर, एक पद के द्वारा यहाँ पर उत्तर देना है, फिर आपको यहाँ वन वर्ड में ही देना है। श्रीकंठस्य पिता कीदृशा आसीत्? श्रीकंठ के पिता कौन थे? श्रीकंठ के पिता कौन थे, किस प्रकार के थे? समृद्ध, समृद्ध थे। भवने कति स्तंभा आसन, भवन में कितने खंभे हैं? भवन में कितने खंभे हैं? चत्वारिंशत्, चालीस खंभे हैं। कृष्णमूर्ते पिता का आसीत्, कृष्णमूर्ति के पिता कौन थे? कृष्णमूर्ति के पिता कौन थे? तो कृष्णमूर्ति के पिता थे कृष्ण, कहा किसान थे। कृष्णमूर्ति के पिता कौन थे? किसान थे। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, कृष्णमूर्ते गृहम कह अगच्छत? कृष्णमूर्ति के घर कौन आया? कौन आया था? श्रीकंठ। श्रीकंठ। कृष्णमूर्ते गृहे किम न आसीत्? कृष्णमूर्ति के घर पर कौन नहीं था? तो भृत्या, कर्मकराह, काम करने वाले नौकर नहीं थे। कृष्णमूर्ते कति कर्मकराह आसन? कृष्णमूर्ति के यहाँ कितने कर्मकराह माने काम करने वाले थे? अष्टौ। कितने थे? अष्टौ, आठ काम करने वाले थे। चलिए आज की क्लास हमारी यहीं तक रहेगी और हम लोगों ने यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूरे कर लिए। इसमें कहीं पर भी आपको ऐसा लगता है कि कोई भी प्रश्न नहीं बन रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में आपको जरूर देना है, ठीक है। बिल्कुल से ध्यान से वीडियो को लाइक करना है और दोस्तों तक आपको शेयर जरूर करना है, ठीक। आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आपका सीबीएसई बोर्ड हिंदी मीडियम हो, चाहे आप सीबीएसई बोर्ड इंग्लिश मीडियम से हो, आप यूपी बोर्ड से हैं, दिल्ली बोर्ड से हैं, बिहार बोर्ड से हैं, एमपी बोर्ड से हैं, राजस्थान बोर्ड से हैं, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को देता है hundred percent free education. Hundred percent free education का मतलब होता है निःशुल्क शिक्षा, आपसे बिल्कुल भी कोई भी रुपया पैसा नहीं लिया जाता और संपूर्ण कोर्स आपको दिया जाता है बिल्कुल फ्री यूट्यूब चैनल पर। बस चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। प्लेलिस्ट पर आपको सारे वीडियो आपको मिलेंगे सारे टॉपिक वाइज, तो आप लोग जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं बता दूं आपको कि आपके लिए यहाँ सारी की सारी चीज़ें सब निःशुल्क चीज़ें उपलब्ध हैं। आप केजी से लेकर के केजी वन से लेकर के ट्वेल्व तक की बात कर रहे हो यदि सीबीएसई बोर्ड की, तो उसके लिए Magnet Brains English medium platform हमारा है, ठीक। केजी वन से लेकर के ध्यान रख लेना। अब मैं आपकी सिक्स क्लास से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक की बात करूं तो उसके लिए हिंदी मीडियम हमारा प्लेटफॉर्म है, जो आप लोगों को Bihar board, Delhi board, UP board, MP board, Rajasthan board की सारी की सारी संपूर्ण कोर्स को निःशुल्क यूट्यूब पर पढ़ा रहा है।
तो फिर डर किस बात का, चिंता किस बात की? जल्दी से जल्दी आप शेयर कर दीजिएगा, सबको ये इन्फॉर्म कर दीजिएगा कि magnet brains के द्वारा दो प्लेटफॉर्म दिए जा रहे हैं, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम। तो आप लोग बढ़िया मस्ती के साथ पढ़ते रहिएगा। कहीं पर भी कोई समस्या हो तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। मैं आपको एक और बात बता दूं, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि magnet brains के द्वारा हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक की बात कर रहा हूं, कक्षा छठवीं, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, यहाँ पर आपको संपूर्ण कोर्स के ई नोट्स और ई बुक्स के माध्यम से नोट्स भी तैयार किए जाते हैं, जो नोट्स आपकी परीक्षा में आपके अच्छे से अच्छे नंबर लाने में आपकी मदद करेंगे। तो आप लोग बिल्कुल से जल्दी से जल्दी संपर्क कर लीजिए। कैसे संपर्क करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। क्या करना होगा कि आप वीडियो के नीचे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। बिल्कुल ध्यान रखना है, इसको भूलना नहीं है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।